नमस्ते दोस्तों, मैं dr bhuvan mohini और आज women's day है, अ, महिला दिवस। तो आप सभी को सबसे पहले तो महिला दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अ, ऐसा नहीं है कि आप देखते हैं कि स्त्रियों को एक विशेष स्थान दिया गया है। कभी-कभी लोग सोचते भी हैं कि क्यों स्त्रियों को एक विशेष स्थान दिया गया है। तो उर्वरा की जो, अ, शक्ति होती है, हम पृथ्वी को पूजते हैं, क्यों पूजते हैं? क्योंकि ये उर्वरक है, ये सृजन का सामर्थ्य रखती है। तो एक स्त्री सृजन का सामर्थ्य रखती है, इसलिए उसका विशेष स्थान होता है। जितना देवताओं की पूजा हम करते हैं उतना हम देवियों की पूजा करते हैं। ऐसा नहीं है कि विशेष वो करते हैं, लेकिन एक सॉफ्ट कॉर्नर जिसे कहा जा सकता है या एक विशेष स्थान स्त्रियों को इसलिए दिया गया है क्योंकि उनमें एक विशेष सामर्थ्य जो है, सृजन का सामर्थ्य, अ, उनमें होता है। इसलिए तो गर्व कीजिए कि आप एक नारी हैं, एक महिला हैं। एक कविता आज मेरा मन है आपको सुनाने का। कविता तो क्या कहूँगी, अ, जितने भी नारी पात्र रहे हैं इतिहास में, उनको स्मरण कराने का प्रयास मैं आज के दिन आप सभी के साथ कर रही हूँ। अ, कोशिश करूँगी कि, उम, कुछ नाम हो सकता है मुझसे छूट भी जाए, लेकिन मैंने प्रयास किया है कि मैं वो सारे नाम आपको लेकर सुना सकूँ। तो मैं, अ, सुनाती हूँ और कविता आपको कैसी लगती है मुझे बताइएगा। कि मैं जोगन मीरा हूँ कभी तो राधा कभी सयानी सी, मैं जोगन मीरा हूँ कभी तो राधा कभी सयानी सी, हर शाकुंतल उंगली में अभिषिप्ता एक निशानी सी, मैं पांचाली का वो स्वर जो दुर्योधन के कान पड़े, मैं पांचाली का वो स्वर जो दुर्योधन के कान पड़े, मैं सतमाया मैं ही सती, मैं अनमिट कोई कहानी सी, मैं सतमाया मैं ही सती, मैं अनमिट कोई कहानी सी, मैं वो अहिल्या पड़ी धरा पर राम का मान बढ़ाती हूँ, मैं शबरी के झूठे बेर का प्रेम कभी बन जाती हूँ, मैं उर्मिला का संयम, मैं सीता की लक्ष्मण रेखा, मैं वो गांधारी जिसने त्याग भरा जीवन देखा, कि मैं मदालसा की ममता में लाड़ यशोदा माई का। मैं आपको इतिहास नहीं बताऊंगी किसी भी पात्र का, क्योंकि मैं जानती हूं कि ये वो पात्र हैं जिसके बारे में आप बखूबी जानते हैं। कि मैं मदालसा की ममता में लाड़ यशोदा माई का, हूँ मुंदार की कुर्बानी बलिदान अवंती बाई का, हूँ मुंदार की कुर्बानी बलिदान अवंती बाई का। मैं अरुणा आसाफ अली, मैं प्रीति लता हूँ बनी महान। मैं अरुणा आसाफ अली, मैं प्रीति लता हूँ बनी महान। मैं क्रांति दुर्गा भाभी की चावला की हूँ असीम उड़ान। मैं क्रांति दुर्गा भाभी की चावला की हूँ असीम उड़ान। मैं वो जयश्री जो अपने पति को कांधा देती है। क्या नहीं किया नारियों ने, कितना बड़ा मन वो रखती है कि मैं वो जयश्री जो अपने पति को कांधा देती है। मैं ही सती जो प्राण पति के यम से भी ले लेती है। मैं गार्गी का ज्ञान वही जो जनक को हार दिलाती है। मैं गार्गी का ज्ञान वही जो जनक को हार दिलाती है। मैं हाड़ी का कटा शीश जो रणभूमि भिजवाती है। इतनी हिम्मत, इतना सामर्थ्य किसमें हो सकता है कि मैं गार्गी का ज्ञान वही जो जनक को हार दिलाती है। मैं हाड़ी का कटा शीश जो रणभूमि भिजवाती है। और अंतिम बंद, नाम मेरा mohini है, नाम को सार्थक करती हूँ और अंतिम बंद पढ़ती हूँ इस कविता का कि जब जब सृष्टि विपदा आई, मैं संबल बन करके खड़ी। जब जब सृष्टि विपदा आई, मैं संबल बन करके खड़ी। कभी पद्मिनी का जोहर, कभी लक्ष्मी बाई बन के लड़ी। मैं mohini रूप वही जो महादेव पर था भारी। मैं mohini रूप वही जो महादेव पर था भारी। हर संकट मिटाने को नारायण स्वयं बनते नारी। हर संकट मिटाने को नारायण स्वयं बनते नारी। इससे बड़ी क्या बात हो सकती है कि जब भी संकट का काल आया है तो नारायण को भी नारी का रूप धरना पड़ा है, इसलिए विशेष नारियों का स्थान हो जाता है। तो मैं सभी को, सर्वप्रथम अपनी माँ को और सभी को, सभी नारियों को विशेष प्रणाम करती हूँ, बहुत बहुत सैल्यूट करती हूँ और आप सभी को बधाई देती हूँ। ख्याल रखिए, मैं फिर मिलूंगी। Take care.